किसी भी शहर को घूमने जाने पर सबसे बड़ी चुनौती होती है कहाँ ठहरा जाए, कि शहर की घूमने लायक जगह, बस स्टैंड व रेलवे स्टेशन नज़दीक हो, साथ ही वो जगह हमारे बजट में भी हो। ऐसे में अगर हम किसी ऑटो या टैक्सी वाले से पूछते हैं तो वो अपनी कमीशन वाली होटल में ले जाते हैं, और साथ ही अगर वो शहर शिमला जैसा फेमस हिल स्टेशन हो तो आप अपना कीमती समय शहर की होटल घूमने में वेस्ट करना नहीं चाहेंगे। तो आपकी इसी समस्या का समाधान मैं इस वीडियो में कर देता हूँ, क्योंकि अपने shimla tour के दौरान मैं जिस जगह रुका था वो काफ़ी बजट फ्रेंडली होने के साथ रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड से भी मात्र पाँच मिनट की दूरी पर थी और होटल से दिखने वाला नज़ारा भी आकर्षक था। तो आइए विजिट करते हैं शिमला की इस होटल को, जो शिमला बस स्टैंड से मात्र 200 मीटर की दूरी पर है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ के कमरे और सुविधाएं दिखा देता हूँ, फिर आपको यहाँ के किराए की जानकारी भी दे देता हूँ। चार मंजिला इस होटल में मेरा कमरा थर्ड फ्लोर पर था, जहाँ पर मेरे पास तीन ऑप्शन मौजूद थे। पहला ऑप्शन था मैं बड़े हॉल में अपना एक बेड ले लूँ, जहाँ अपने सामान को एक लॉकर में भी रख सकता था, और शेयरिंग हॉल के पास ही साफ सुथरे लेट बाथ भी मौजूद थे। दूसरा ऑप्शन था विदाउट लेट बाथ वाला रूम, पर मैंने चूज़ किया अटैच लेट बाथ वाला रूम, क्योंकि किराया जो इतना कम था। मेरे रूम के बड़े बाथरूम में एक बड़ा गीज़र भी लगा था, जिसे मैं जब चाहता इस्तेमाल कर सकता था। साथ ही कमरे में आराम के लिए डबल बेड के साथ डबल ब्लैंकेट और अलमीरा भी मौजूद थे। मेरे कमरों की इन खिड़कियों से शिमला का बेहद ही दिलकश नज़ारा तो दिखाई दे ही रहा था, मनोरंजन के लिए मेरे कमरे में टीवी भी लगा था। होटल की इन सुविधाओं में फर्स्ट फ्लोर पर बनी एक कैंटीन भी थी, जहां मात्र अस्सी रुपये में घर जैसा गर्मा गर्म खाना मिलता था। मेरे होटल के ठीक सामने एक बड़ी पार्किंग भी थी, तो मुझे शिमला में पार्किंग की किसी समस्या का सामना भी नहीं करना पड़ा। शिमला के इस होटल से शिमला के फेमस प्लेस जैसे शिमला रिज और यहाँ के मार्केट भी मात्र पाँच मिनट की दूरी पर थे। आइए अब जानते हैं इस होटल कम धर्मशाला के कमरों का किराया, जो शेयरिंग हॉल का मात्र दो सौ रुपये, विदाउट लेट बाथ वाले कमरे का मात्र चार सौ रुपये और मेरे कमरे यानी अटैच लेट बाथ वाले कमरे का जो इतनी सुविधा होने के बाद मुझे लगता है शिमला का सबसे सस्ता होटल होगा, मात्र पाँच सौ रुपये था। जी हाँ दोस्तों, मात्र पाँच सौ रुपये। इतने कम किराए की वजह से मैं अपने shimla tour को भी बजट फ्रेंडली रख पाया। मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो Hotel In Shimla, जो शिमला के बिंदु राज धर्मशाला की है, आपको कुछ ज़रूरी जानकारी दे पाया हूँ। आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके मेरा प्रोत्साहन जरूर बढ़ाइएगा। आपके मन में कुछ और सवाल रह गए हैं तो उन्हें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा, मैं उन सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। मिलते हैं अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।